हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल STUDY NIKETAN पर। आज है 11 सितंबर 2021, तो देखेंगे आज के best current affair. World EV Day यानी वर्ल्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल डे प्रत्येक ईयर मनाया जाता है जी 9 सितंबर को, ठीक है। और ये 2020 में पहली बार चाइना के द्वारा मनाया गया था। चाइना है जो largest electronic vehicle market in the world है जी, ठीक है। इंडिया मतलब वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल चाइना प्रोड्यूस करता है जी। और पहली बार कब मनाया गया था? 2020 में। World EV Day was an initiative created by sustainability media company Green TV, ठीक है। किसके द्वारा क्रिएट किया गया है? Sustainability media company Green TV. आगे बढ़ेंगे, अगला आर्टिकल है World Suicide Prevention Day. तो International Association for Suicide Prevention, ये एक संस्था है IASP, वो ऑब्जर्व करता है जी World Suicide Prevention Day प्रत्येक ईयर 10 सितंबर को, ठीक है। तो वो 9 सितंबर को ईवी डे मनाया जाता है और सुसाइड प्रिवेंशन डे मनाया जाता है जी 10 सितंबर को। इस वर्ष का थीम है creating hope through action. Creating hope through action, जानते हैं कितना इंपॉर्टेंट होता है ये थीम। IASP यानी International Association for Suicide Prevention, WHO और World Federation for Mental Health के साथ मिलकर के जी ये World Suicide Prevention Day मनाता है। कब से मना रहा है? 2003 से। International Association for Suicide Prevention founded by the late Professor Irving Ringel and Norman Farber in 1960। NIRF India Ranking 2021, तो Union Minister of Education Dharmendra Pradhan, पहले ये पेट्रोलियम मंत्री थे जी, ने रिलीज किया है NIRF India rankings और 2021 9 तारीख को ही, मतलब 9 सितंबर को। इस रैंकिंग में, ये रैंकिंग का छठा एडिशन है जी, और इस रैंकिंग में ओवरऑल विनर जो रहा है वो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मद्रास रहा है जी, आईआईटी मद्रास रहा है ओवरऑल। इस रैंकिंग का ऑब्जेक्टिव है जी criteria to promote competitive excellence. चलिए अब आप उस लिस्ट को देख लीजिए। ओवरऑल अगर बात करें तो आईआईटी मद्रास रहा है जी। यूनिवर्सिटी की बात करें तो आईआईएससी बेंगलुरु रहा है, Indian Institute of Science. Management की बात करें तो आईआईएम अहमदाबाद यानी Indian Institute of Management Ahmedabad. College की बात करेंगे तो मिरांडा हाउस दिल्ली के, फार्मेसी में जामिया हमदर्द न्यू दिल्ली, मेडिकल में एम्स दिल्ली ने टॉप किया है जी, All India Institute of Medical Science. Engineering में आईआईटी मद्रास ही टॉप किया है, ठीक है। दो इन, इन्होंने दो बार विनर बने, Indian Institute of Technology Madras. Architecture में आईआईटी रुड़की, डेंटल में Manipal college of dental science Udupi, law में national law school of India university Bengaluru, research institute में आईआईएससी बेंगलुरु। अगला आर्टिकल है Bharat Heavy Electricals Limited. तो इंडिया का first indigenously designed high ash coal gasification based on methanol production plant, और ये कहाँ पर किया गया है? Bharat heavy electrics limited research centre कहाँ? हैदराबाद में, भेल का जो हैदराबाद में प्लांट है वहाँ पर इसका इनोग्रेशन किया गया है जी। ये प्रोजेक्ट जो है वो फंड फंड किया जा रहा है department of science and technology के द्वारा, और इसके लिए 10 करोड़ रुपया ग्रांट किया गया है। हुँ? ये एक इनिशिएटिव है नीति आयोग और पीएमओ इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंतर्गत। तीन है, नीति आयोग, पीएमओ इंडिया और मिनिस्ट्री ऑफ कोल। ठीक है, मेथनॉल है जो एक मोटर फ्यूल है जी, ठीक है, एक मोटर फ्यूल है मेथनॉल, आप जानते हैं, इससे रिलेटेड फोटो देखें। अगला आर्टिकल है National Fertilizer Limited NFL। तो निर्लेप सिंह राय, इनका नाम याद रख लेंगे, इनका फोटो भी मैं दिखाऊंगा। इनको अपॉइंट किया गया है चेयरमैन और एमडी यानी managing director state owned fertilizer firm National Fertilizer Limited NFL के। ठीक है, ये अब तक टेक्निकल डायरेक्टर थे जी NFL में, और अब इनको सीएमडी यानी कि चीफ चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया। National Fertilizer Limited के हेडक्वार्टर नोएडा में है और इसका फाउंडेशन किया गया था एक सितंबर उन्नीस सौ उन्यासी को। इनका फोटो देखें। अगला आर्टिकल है Asian Development Bank. तो Asian Development Bank से रिलेटेड दो न्यूज है। पहला न्यूज ये है कि इन्होंने झारखंड को 112 मिलियन यूएसडी मतलब यूएस डॉलर लोन ग्रांट किया है जी। और जब भी ये ग्रांट करता है एशियन डेवलप कोई भी बैंक या वर्ल्ड बैंक या कोई भी, तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन लेता है जी। पहली बार ऐसा हुआ है कि झारखंड के लिए Asian Development Bank ने कोई लोन इशूज किया है और इन्होंने लिया है अर्बन लोकल बॉडीज़ के लिए जी। ठीक है, to improved urban local bodies, इनमें चार टाउन झारखंड के शामिल है। ठीक है, और ये मैंने जैसा कि बताया कि ये पहला प्रोजेक्ट है ADB का स्टेट ऑफ झारखंड में। दूसरा न्यूज है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और ADB ने साइन किया है 300 मिलियन का लोन, एडिशनल फाइनेंसिंग है, ध्यान रखिएगा महाराष्ट्र के लिए। मतलब पहले भी 200 मिलियन इनको दिया जा चुका है अगस्त 2019 में, ये 300 मिलियन यूएसडी एडिशनल फाइनेंस किया गया है महाराष्ट्र के लिए जी। अब Asian Development Bank के बारे में जानें। ADB का पूरा नाम होता है Asian Development Bank और एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 19 दिसंबर 1966 को, एकदम याद रख लीजिए ये डेट, कई दफ़ा पूछा है। प्रेसिडेंट मासुगु अस्कवा हैं, 17 जनवरी 2020 को बने थे, हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और अड़सठ कंट्री इसके मेंबर हैं जी। अगला आर्टिकल है Lt Gen Gurmit Singh. तो रामनाथ कोविंद ने इनको यानी Lt Gen Gurmit Singh को जो कि डिप्टी चीफ ऑफ आर्मी रह चुके हैं और रिटायर कर चुके हैं, इनको गवर्नर बनाया है उत्तराखंड के। जैसा कि मैंने बताया था कि बेबी रानी मौर्य अब तक वो गवर्नर थे, अभी देखिए जल्द ही रिजाइन किए और जल्द ही इनका अपॉइंटमेंट हो गया, ठीक है। साथ ही तीन राज्यों में सफलिंग हुई है गवर्नर के। आर एन रवि जो कि पहले नागालैंड के गवर्नर थे, अब तमिलनाडु के बन गए हैं। और जो तमिलनाडु के गवर्नर थे बनवारी लाल पुरोहित, वो तो मैंने पहले बताया था आपको कि एक्टिंग गवर्नर थे पंजाब के, तो वो पंजाब के परमानेंट गवर्नर बन गए, ठीक है। अब चूंकि नागालैंड से आर एन अभी रवि आए हैं तमिलनाडु, तो नागालैंड में सीट वैकेंट हुई, तो जो जगदीश मुखी हैं असम के गवर्नर, उनको एडिशनल चार्ज दिया गया है नागालैंड के। यानी अब देखते हैं नागालैंड के हो सकता है कि बाद में गवर्नर बने कोई। अगला आर्टिकल है golden rock railway workshop GOC, ये तिरुचिपल्ली में इसका जो ब्रांच है उसके बारे में बात किया जा रहा है जी। तिरुचिपल्ली के बारे में बताऊंगा आपको। तो इन्होंने बाईसवां नेशनल अवार्ड जीता है जी, excellence in energy management from the confederation of Indian industries, CII द्वारा ये अवार्ड चलाया जाता है। और काहे के लिए? For having adopted and implemented various energy conservation measures, ठीक है। जीओसी वर्कशॉप जो है वो only workshop of Indian railway जो ये अवार्ड रिसीव किया है इस साल जी। अब तिरुचिपल्ली के बारे में बताता हूँ। तिरुचिपल्ली में बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है जी, जैसे N I T Tiruchirappalli, triple I T, I I M और Indian Institute of Information Technology इसको बोलते हैं, और लॉ यूनिवर्सिटी भी है जी। IDFC First Bank अगला आर्टिकल है, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ग्रांट किया है, मतलब री अपॉइंटमेंट वी वैद्यनाथन को एमडी और CEO, managing director and chief executive officer, ठीक है। तो आईडीएफसी बैंक के ये सीएमडी बने हैं जी। ध्यान रहे री अपॉइंट किए गए मतलब पहले से भी ये थे। वैद्यनाथन को पहली बार अपॉइंट किया गया था कब? 2018 में, जब मर्ज हुआ था दो बैंक, आईडीएफसी फर्स्ट और कैपिटल फर्स्ट। आईडीएफसी, आईडीएफसी बैंक और कैपिटल फर्स्ट जब मर्ज हुआ था तब इनको अपॉइंट किया गया था दिसंबर 2018 में। अब इनको तीन साल के लिए और एक्सटेंशन दे दिया गया है, जो कि कार्यकाल शुरू होगा दिसंबर 19 2021 से जी, ठीक है। आईडीएफसी के बारे में बता दूं, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। 2015 में, अक्टूबर 2015 में इसका फाउंडेशन हुआ था। अब मुझे दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।